Question number two, which of the following plant has endospermic seed? Endospermic seed की अगर बात की जाए, ऐसी सीड जिसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, यानी उसको हम क्या बोलेंगे, endospermic seed. और ऐसी सीड जिसमें एंडोस्पर्म नहीं है, यानी फूड स्टोर हो रहा है कॉटिलिडन्स में, तो वो नॉन एंडोस्पर्मिक हो जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर इमेजेस भी अच्छे से देखें तो यहाँ पर एक इमेज दिखाई गई है। ये इमेज किसकी है, एक मेज़ की, मेज़ की सीड की है, जिसमें यहाँ पर ये पूरा जो स्ट्रक्चर है, दिस कंप्लीट स्ट्रक्चर, ये इसके अंदर की तरफ ये पूरा, this is large bulky endosperm, यानी ऐसी सीड जिसमें क्या प्रेजेंट है, एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, तो ये क्या हो जाएगी, endospermic seed हो जाएगी। ये इसका एम्ब्रियो है, यहाँ पर जो फूड स्टोर हो रहा है वो एंडोस्पर्म में हो रहा है, कॉटिलिडन थिन होगा, पेपरी होगा। लेकिन अगर हम इसको कंपेयर करें एक दूसरी सीड से, जैसे कि ग्राम और पी, तो उसमें क्या होता है कि एंडोस्पर्म नहीं है, एंडोस्पर्म नहीं है तो फूड कहाँ स्टोर हो रहा है, इन कॉटिलिडन्स में। ये लार्ज बल्की फ्लैशी कॉटिलिडन्स हैं, इनके अंदर फूड स्टोर होता है जो कि डेवलपिंग एम्ब्रियो को नरिशमेंट देता है। तो ऐसी सीड्स जिसमें फूड स्टोर हो रहा है कॉटिलिडन में, एम्ब्रियो नहीं है, तो ये क्या हो जाएगी, non endospermic, non endospermic seed, जैसे कि पी, ग्राम। लेकिन अगर हम बात करें ऐसी सीड जिसमें कॉटिलिडन बहुत पतला सा है, थिन है एंड फूड मेनली स्टोर हो रहा है एंडोस्पर्म में, तो ये हो जाएगी endospermic seed. Endospermic seed में जैसे कि मेज हो गया, कैस्टर हो गया, तो दीज आर endospermic seed. अगर हम इसकी बाकी लेबलिंग को देखें तो ये हो जाएगा एम्ब्रियोनल एक्सिस, इसमें यहाँ पर एपिकोटाइल, ये हाइपोकोटाइल रीजन, देन हाइपोकोटाइल के नीचे रेडिकल जहाँ से रूट डेवलप होगा, और ये सीड कोट है पूरा, आउटर टेस्टा इनर टेगमेन। तो मेनली अगर हम बात करें क्वेश्चन के बारे में, तो क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following plant has endospermic seed, ऐसी सीड जिसमें क्या होगा, एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा। तो अगर हम बात करें बीन की, तो बीन कैसी है, नॉन endospermic है, तो ये नहीं जाएगा। ग्राम भी कैसा है, नॉन endospermic है। पी भी क्या है, नॉन endospermic. जो कैस्टर या मेज है वो endospermic seed होती है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option D, that is castor.